भारत के 5,000 से ज्यादा कुशल शमिक अब इसराइल के उध्योगों में काम करेंगे और भारत के विधायकों से भी ज्यादा रुप्य कमाएंगे जी हाँ इसराइल भारतिय शमीको को जो सेलरी देने वाला है वो भारत में विधायक और आई-एस की सेलरी से भी ज्यादा है हमास और इसराइल जंग के बीच हजारों लोगों की मौते हो चुकी है वहीं इसराइल ने हजारों फिलस्तिनियों के वर्क परमिट भी रद्द कर दिये है इससे इसराइल के निर्मान शेत्र में मजदूरों की कमी हो गई है ऐसे में निर्मान ध्योग में खालिपदों को भढ़ने के लिए इसराइल भारत से शमीकों की भरती करा रहा है कुशर श्रमिकों की भरती के लिए इसराइल ने भारत के उत्तरप्रदेश और हर्याणा में भरती अभियान चलाएं हैं जिसमें 31 जनवरी 2024 तक यूपी और हर्याणा के 5600 से ज्यादा उम्मीद्वारों के चैन के साथ भरती अभियान पूरा हुआ है यहाँ बता दे के फिलहाल इसराइल लोहा और सर्या बैंट करने वाले राज मिस्तरी टाइल्स मार्बल मिस्तरी और बड़े जैसे कामों के लिए भारत में भरतीयां कर रहा है अब श्रमिकों की सेलरी की बात करे तो इसराइल भारत से भरती किये गए मज़ूरों को 1,37,000 रुपिये मासिक वेतन और 16,515 रुपिये बोनस देगा यानि कुल सेलरी डेड़ लाख रुपिये से भी ज्यादा होगी उन्हें मैडिकल इंशूरंस, भोजन और आवास भी मिलेगा अब अगर इसराइल में मज़ूरों को मिलने वाली सेलरी की दुलना भारत में विधायकों और आईएस अफसरों के वेतन से की जाए तो श्रमीकों को इसराइल में मिलने वाला पैसा काफी ज्यादा है भारत के अलग-अलग राजियों में विधायकों का वेतन अलग-अलग है ये वेतन 40,000 से लेकर डेड़ लाख रुपिय तक है लेकिन आउसद वेतन देखे तो डेड़ लाख की आसपास ही है वहीं IAS अफसर का ट्रेनिंग के दोरान वेतन 56,100 रुपिय होता है और पहली पोस्टिंग में 1,32,000 रुपिय होता है इस हिसाब से तुलना करने पर इसराइल में भड़ती होने वाले भारती श्रमीकों का वेतन भारत में विधायकों और IAS अफसरों को मिलने वाली सेलरी से ज्यादा है अगर आप सोच रहे हैं कि वेतन इतना ज्यादा है तो काम भी उतना ज्यादा ही कराय जाएगा तो ऐसा बिलकुल नहीं है इसराइल में श्रम कानून है जिसके तहत श्रमीकों को हफते में केवल 42 घंटे काम करना होता है वहीं इसराइल में शिक्रवार को आधे दिन ही काम होता है इसके साथ ही अच्छा खासा ब्रेक भी दिया जाता है एक और खास बात इसराइल में करमचारी को ओवर्टाइम के लिए भी अच्छा खासा भुकतान किया जाता है ओवर्टाइम के पहले दो घंटों के लिए 125 फीजदी की दर से तो इससे ज्यादा ओवर्टाइम के लिए 1.500 फीजदी की दर से वेतन के साथ मुआवजा दिया जाता है कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि इसराइल में भारती मज़़ू की चांदी होने वाली है